कोस्चन है दोस्तों दी गई समरूपता के आधार पर दिये गई भी कलपों में से नहीं दी गई संख्या ग्याद करें कहा नहीं दी गई संख्या है दोस्तों यहाँ पर प्रिश्णवाचक चिने न यहीं पर आपको बिताना है कौन सी संख्या होगी यानि प्रिश्णवाचेक चिनिक पे option से कौन सी संख्या आएगी जो सही साटीक बैट है ठीक है देखें पूछने करना है ऐसे question है तो बस आपको देखना है दोस्तो 42 का संबन 56 से कैसे है तो दोस्तो अगर मैं आपको simple सी भासर में बोलू तो यह कितना ज्यादा है दोस्तो 42 स में भी 14 जोड़ेंगे जोड़ेंगे तो यह क्या हो जाएगा दोस्तो 86 कितना होगा दोस्तो 86 हो जाएगा लेकिन option में भी आपको 86 मिलना चाहिए देखिए option में किसी option में 86 दिया हुआ है नहीं दिया हुआ है इसलिए दोस्तो हम इस type expression को solve नहीं करेंगे तब क्या करेंगे दोस्तो अब हम दूसरा method सोचेंगे अगर option में 86 रहता तो answer आपका हो जाता है ठीक है कभी कभी रहता भी है answer भी होता है ठीक है तो यह तरीका भी अब 72 को भी 6 बार में कटाना है तो किसने से कटेगा दूस्तो बार अच्छा के 72 हो जाएगा अब बार अच्छा के 72 क्या होगा चानवे रहेगा तभी आठ बार में कटेगा तो प्रस्णवाचक चिन पर दूस्तो यहां पर क्या होगा दोस्तो 96 होगा अब देखिए 96 किस option में है तो देखेंगे option number a में दिया हुआ है तो आपका option number a दोस्तो क्या हो जाएगा सही हो जाएगा तो मैं उमीद करता हूं दोस्तो आप expression को बहुत अच्छे तारीके से समझ गयोंगे और इस type के question आपके exam में आगा तो